आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आपका प्रश्न है धनात्मकतथाऋणात्मकअधिशोषणसे आपक्यासमझतेहै? अधिशोषणको एकपृष्ठीयघटनाक्योंमाना जाताहै? ठीक है, तो चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पे प्रश्न का यह भाग हल करेंगे कि अधिशोषणको एकपृष्ठीयघटनाक्योंमाना जाता है। ठीक है, तो सबसे इसको हल करने के लिए दोस्तों यहाँ पे समझना है कि अधिशोषण क्या है और ये किस प्रकार से होता है। अधिशोषण क्या होता है? एक पदार्थ की सतह पर किसी अन्य पदार्थ की पदार्थ के एकत्रित होने की घटना को अधिशोषण कहते हैं। ठीक है, किसी पदार्थ की किसी पदार्थ की सतह पर की सतह पर किसी अन्य पदार्थ के एकत्रित होने की घटना, किसी अन्य पदार्थ के एकत्रित अन्य पदार्थ के एकत्रित होने की घटना को एकत्रित एकत्रित होने की घटना एकत्रित होने की घटना अधिशोषण कहलाती है। घटना अधिशोषण अधिशोषण कहलाती है। ठीक है, अधिशोषण। अब दोस्तों इसको चित्र से समझ लेते हैं। जैसे ये कोई पदार्थ है, इसका ये एक ये पदार्थ का हमने टुकड़ा ले लिया। अब क्या है कि ये जो पदार्थ है इसकी ऊपरी सतह आप देख सकते हैं। अब इस ऊपरी सतह पर कोई अन्य पदार्थ के कण अगर आकर के इस प्रकार से एकत्रित होने लगते हैं तो इस घटना को ही हम क्या कहेंगे, अधिशोषण कहेंगे। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं अधिशोषण में क्या हो रहा है कि जो पदार्थ है वो केवल और केवल ऊपरी सतह, मतलब केवल ऊपरी सतह पर ही एकत्रित हो रहा है। ठीक है, इसी कारण इसको हम पृष्ठीय घटना कहते हैं। ठीक है, तो दोस्तों इसको यहाँ पे मैंने लिखा भी है, चूंकि अधिशोषण में पदार्थ केवल बाहरी सतह पर ही एकत्रित एकत्रित होता है। ठीक है, एकत्रित होता है, इसी कारण क्या हो रहा है दोस्तों, इसे ये जो अधिशोषण है इस घटना को हम पृष्ठीय घटना मानते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे हमें दे रखा है धनात्मक अधिशोषण तथा ऋणात्मक अधिशोषण से आपक्यासमझते हैं, इसको दोस्तों समझते हैं। ठीक है, धनात्मक अधिशोषण क्या होता है?
जब अधिशोषित, तो धनात्मक अधिशोषण, अधिशोषण क्या होता है दोस्तों? जब अधिशोषित का सांद्रण अधिशोषक के अभ्यंतर की अपेक्षा उसकी सतह पर अधिक होता है, तब इस घटना को धनात्मक अधिशोषक, अधिशोषण कहते हैं, धनात्मक अधिशोषण कहा जाता है। ठीक है, अब इसको दोस्तों चित्र से समझ लेते हैं। ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं अधिशोषक जो है दोस्तों उसकी सतह पर अधिशोष, अधिशोषित, ठीक है, अधिशोषित अधिक है सतह पर, जबकि उसके अभ्यंतर में अधिशोषित कम है। अधिशोषित का सांद्रण सतह के अंदर मतलब अभ्यंतर में कम है, जबकि सतह पर अधिशोषित का सांद्रण अधिक है। तो इसे ही क्या कहेंगे दोस्तों, धनात्मक अधिशोषण कहा जाता है। अब दोस्तों ऋणात्मक अधिशोषण में क्या हो जाएगा, ऋणात्मक अधिशोषण इसका जस्ट इसका विपरीत है, अर्थात ऋणात्मक अधिशोषण में क्या होगा दोस्तों, जो अधिशोषक है उसके अभ्यंतर में अधिशोषित का सांद्रण अधिक होगा। ठीक है, अभ्यंतर में सांद्रण अधिक होगा मतलब अभ्यंतर में अधिक अणु जमा हो जाएंगे अधिशोषित के। ठीक है, जबकि सतह पर दोस्तों सांद्रण अधिशोषित का सतह पर सांद्रण कम होगा। ठीक है, इस प्रकार, तो इस प्रकार का जो अधिशोषण होता है इसे क्या कहा जाता है, ऋणात्मक अधिशोषण कहा जाता है। अब दोस्तों अधिशोषित वह पदार्थ है जो कि इकट्ठा हो रहा है, जमा हो रहा है, जबकि अधिशोषक वह पदार्थ है जिसके ऊपर अधिशोषित जाके जमा होता है। ठीक है, यही दोस्तों हमारे प्रश्न का उत्तर है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।